Hey everyone, welcome back to Deepa ke vyanjan channel. आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ Aloo Paratha. वैसे तो Aloo Paratha की दो रेसिपी मैंने आप लोग के साथ ऑलरेडी शेयर की हुई है। आज मैं ये नई तरीके से बनाऊंगी, तो चलिए शुरू करते हैं इस मज़ेदार रेसिपी को।
Aloo Paratha बनाने के लिए सबसे पहले आलू का स्टफिंग तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक मुट्ठी के करीब लिया है मूंगफली, इसे ड्राई रोस्ट कर लें। मूंगफली को भुनने के बाद आप इसे एक अलग बर्तन में रख दें ताकि ये ठंडा हो सके। साथ में हम दो चम्मच Kasuri methi को भी ड्राई रोस्ट कर लेंगे। थोड़ी देर Kasuri methi को भुनने के बाद आप इसे एक अलग बर्तन में निकालें। अब इन दोनों को ठंडा होने के बाद इसका यूज़ हम करने वाले हैं। सेम कढ़ाई में मैंने लिया है एक टेबलस्पून तेल। अब तेल में डाल दें आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच Jeera powder, एक चौथाई छोटी चम्मच इसमें डाल दें Garam masala powder. मसालों को लो फ्लेम पर थोड़ी देर फ्राई करें। जैसे ही मसाला भुन जाए अब हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पर मैंने मिर्ची का पेस्ट नहीं डाला है, मिर्ची मैं काट कर ऐड करूँगी। यदि आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो मिर्ची को पीस कर डालें या फिर स्किप कर दें। अब मैंने इसमें डाला है तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू को मैश करके। नमक डाल दिया है स्वाद अनुसार। अब इसमें डाल दें Ajwain और kalonji आधी छोटी चम्मच। मिला दें सबको अच्छी तरह से। आलू को लो मीडियम पे थोड़ी देर फ्राई करें। जितना आलू फ्राई होगा अच्छी तरह से उतना अच्छा टेस्ट आएगा आलू पराठे में। तो मैंने यहाँ पे गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखा है। इधर मूंगफली भी ठंडा हो चुका है तो मैंने उसका छिलका निकाल दिया है। अब इसे मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर दे और इसका एक पाउडर तैयार कर ले। अब इस पाउडर को ऐड कर दे आलू के साथ। आलू का जो स्टफिंग है उसके साथ जो मूंगफली का पाउडर होता है उससे इसका टेस्ट और भी अच्छा आएगा, काफ़ी इन्हेंस हो जाता है इसका टेस्ट। मिला दे सबको अच्छी तरह से। अब इसमें डाल दे Kasuri methi. Kasuri methi को दोनों हथेलियों के बीच रब करें और इसमें ऐड कर दें। अब लो फ्लेम पर आलू को अच्छी तरह से फ्राई करें। जितना पेशेंस के साथ आप आलू को फ्राई करेंगे उतना ही लजीज आपकी Aloo Paratha बनकर तैयार होगी। आलू को थोड़ी देर फ्राई करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे एक tbsp Amchoor powder. Amchoor powder से आलू में एक खटास आएगा और इसका टेस्ट और इन्हेंस होगा। आलू में Amchoor powder मिलाते हुए इसे थोड़ी देर फ्राई करेंगे। Amchoor powder की जगह पे आप चाहे तो चाट मसाला पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट अच्छा आएगा। मैंने करीब इसे 10 मिनट फ्राई किया है। यहाँ पर हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। आलू क्योंकि भुनकर तैयार हो चुका है, अब इसे एक अलग बर्तन में निकाल दें ताकि ये जल्दी से जल्दी ठंडा हो जाए। आलू का स्टफिंग ठंडा हो चुका है, आप इसे आराम से हाथ से छू सकते हैं। अब हम इसे आटा में फिल करके इसका Paratha तैयार करेंगे। यहाँ पर मैंने आटा का एक लोई तैयार किया है। अब इसका कटोरी शेप देंगे ताकि हम जो आलू का स्टफिंग है इसमें आराम से भर सके। थोड़े से आलू के स्टफिंग लें और इसके अंदर फिल कर दें।
Aloo paratha सर्दी का जान होता है। बिना Aloo Paratha के तो सर्दी लगती ही नहीं है, मतलब मज़ा ही नहीं आता है। तो Aloo Paratha आप ज़रूर बनाओ और ये बताया हुआ मेथड आप फॉलो करेंगे तो आपका बहुत ही अच्छा Aloo Paratha बनकर तैयार होगा। आटे में आलू को भरने के बाद अच्छी तरह से लॉक कर दे और इसे अब दोनों हथेलियों के बीच घुमाते हुए हम इसे एक रोटी का शेप देंगे ताकि जो स्टफिंग है वो चारों तरफ फैल जाए। आप चाहे तो इस प्रकार से चकले के ऊपर रख कर भी आप इसे प्रेस करेंगे तो जो स्टफिंग है आलू का वो चारों तरफ पराठे के अंदर फैल जाएगा। अब आप रोलिंग की मदद से इसे रोल कर ले। पराठे को जितना बड़ा या छोटा बनाना है वो आपके ऊपर निर्भर करता है। तो इस प्रकार से इसे रोल करें और जितना पतला आपको रखना है वो भी आप अपने अनुसार डिसाइड कर सकते हैं। यहाँ पर एक Paratha बेलकर तैयार है। अब हम चलते हैं चूल्हे की तरफ। तो पहले से मैंने तवा को गर्म करके रखा है। इस पे आलू के पराठे को अच्छी तरह से रख दें। दोनों तरफ फ्लिप करते हुए इसे अच्छी तरह से सेक लें। अब आप इस पे घी, तेल या फिर बटर जो भी आप पसंद करते हो खाना इस पे लगाएं और इसे फ्लिप करते हुए दोनों तरफ से अच्छी तरह से पराठे को सेक लें। मैंने मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे सेका है। यहाँ पे घी लगाते ही Paratha अच्छी तरह से ऊपर से फूलने लगा है। दोनों तरफ इसी तरह से घी लगाएं और इसे फ्लिप करते हुए लो फ्लेम पर सेक लें। यदि आपको क्रिस्पी Paratha चाहिए तो इसे लो फ्लेम पर सेकें। यदि आपको सॉफ्ट Paratha चाहिए तो इसे medium flame to high flame पर सेक सकते हैं। बस पराठे को सेकते समय एक बात का ध्यान रखें कि शुरू में जो Paratha आप डालते हो तवे के ऊपर उसे लो फ्लेम पर ही सेकें, वरना पराठे आपके कच्चे रह जाएंगे। सेम प्रोसेस को फॉलो करते हुए बाकी के भी पराठे आप इस प्रकार से सेक लें। अब मैं आपको आलू के पराठे को क्लोज़अप से दिखाती हूँ। इस प्रकार से मैंने घी लगाया और बहुत सावधानी पूर्वक इसे फ्लिप कर दिया है। तो आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे तरह से फूलने लगा है। जैसे आप घी लगाएंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर सेकेंगे ये फूलने लगेगा, मतलब पूरा Paratha अच्छी तरह से चारों तरफ से फूल जाएगा। अब मैं यहाँ पर आपको एक Paratha खोलकर दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं आलू का जो स्टफिंग है पराठे के चारों तरफ बराबर स्प्रेड है। तो ये हमारा आलू का Paratha बनकर तैयार है। तो आप इस पराठे को किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। मैंने इसे सर्व किया है धनिया पत्ती और आंवले की चटनी के साथ। इस चटनी की रेसिपी को मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे डाला हुआ है, आप चाहे तो इसे अचार के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो मुझसे रहा नहीं गया तो मैंने खाना स्टार्ट कर दिया।
यदि आप लोग को मेरी आज की बनाई हुई रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि मेरे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलता रहे। मिलती हूँ इसी तरह आसान, मज़ेदार और नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, कीप वॉचिंग।